गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं top 5 earphones के बारे में जो विद mic आते हैं और जिनको आप पाँच सौ रुपए के अंदर इंडिया के अंदर अमेज़न से परचेस कर सकते हो। गाइस आप इनके साथ म्यूजिक भी अच्छे से सुन पाओगे और अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो आप इन ईयरफोन्स के अंदर गेमिंग भी कर सकते हो। तो देखते रहिए इस वीडियो को। अगर आप अंडर पाँच सौ रुपीज के अंदर बेस्ट ईयरफोन लेना चाहते हैं सो let's start. Guys इस लिस्ट के अंदर जो सबसे पहला ईयरफोन है वो है realme buds 2। ये काफी कमाल के ईयरफोन है, ये आपको विद mic देखने को मिल जाएंगे। आप इनको 500 से 600 रुपए के अंदर परचेस कर सकते हो। सेल के अंदर इनका प्राइस और भी कम हो जाता है। विद mic ये आते हैं, आप इनके अंदर म्यूजिक भी आसानी से सुन पाओगे और अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो वो भी आप इसके अंदर ठीक ठाक कर पाओगे। इनका कलर भी आप चूज कर सकते हो जो आप परचेस करना चाहते हो। Realme buds 2 काफी ज्यादा पसंद की जाते हैं और ये काफी बेचे भी गए हैं। इनकी क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है। मैंने इसके ऊपर पहले ही एक अनबॉक्सिंग वीडियो बना रखी है, आप उसको देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक मिल जाएगा और अगर आप उनको परचेस करना चाहते हो तो उसी वीडियो की अनबॉक्सिंग के अंदर इसको परचेस करने का लिंक भी मिल जाएगा। गाइस इस लिस्ट के अंदर जो सेकंड ईयरफोन आते हैं वो है बोट बेस हेड 225। ये भी काफी कमाल के ईयरफोन है, आपको काफी कमाल की बेस देखने को मिल जाती है। विद mic ये ईयरफोन आते हैं और ये आपको 500 से 550 के अंदर देखने को मिल जाएंगे। सेल के अंदर इनका प्राइस भी कम हो जाता है। इसके ऊपर अनबॉक्सिंग वीडियो और इनकी कंपेयर वीडियो मैं काफी बना चुका हूं, आप चैनल के अंदर जाकर देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर भी इसकी अनबॉक्सिंग का लिंक मिलेगा और वहीं से आप इसको परचेस कर सकते हैं। अगर आप इसके अंदर गेमिंग करना चाहते हैं या फिर म्यूजिक सुनना चाहते हैं तो ये आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे हो सकते हैं। तो realme buds 2 और 225 के साथ भी इसका आप कंपेरिजन कर सकते हैं। इसके ऊपर भी मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं। तो अंडर पाँच सौ रुपीज boat 225 एक अच्छी चॉइस आपके लिए हो सकती है। 3.5 mm आप ऑडियो जैक इसके अंदर यूज कर सकते हो। इसकी वायर काफी अच्छी है और एल टाइप का जैक भी देखने को मिल जाता है। अगर आप pubg mobile के लिए भी परचेज करना चाहते हो तो ये आपके लिए नॉर्मल रहने वाले हैं। इस लिस्ट के अंदर जो तीसरे ईयरफोन आते हैं वो है boat 152। आप इनको भी परचेस कर सकते हो अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाहते हो या फिर म्यूजिक के लिए लेना चाहते हो। इस लिस्ट के अंदर जितने भी ईयरफोन हैं ये सब बजट ईयरफोन है, तो आप इनसे ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, बट इस प्राइस रेंज के अंदर ये आपको अच्छे देखने को मिल जाते हैं। boat 152 आपको 400 से 500 रुपए के अंदर अमेज़न के ऊपर भी देखने को मिल जाएगा। ये विद mic के साथ आता है और काफ़ी सारे लोग इसको परचेस करना पसंद करते हैं। म्यूजिक के लिए काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी कमाल का बेस इनके अंदर देखने को मिल जाता है, बट आप इनसे ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। ये बस इनके प्राइस के अकॉर्डिंग ही आपको ठीक देखने को मिलते हैं। boat 152 3.5 mm के ऑडियो जैक के साथ आते हैं। इसकी वायर भी काफ़ी कमाल की है और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। अगर आप इन्हें परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिस्ट के अंदर जो फोर्थ ईयरफोन आते हैं जो अंडर पाँच सौ रुपीज है वो है JBL C50 hi। ये भी काफ़ी कमाल के ईयरफोन है। ये बाकी के जितने भी ईयरफोन हैं इन सभी का आप कंपैरिजन कर सकते हो। ये लगभग इन्हीं के साइज के आपको देखने को मिल जाते हैं। इसको भी आप 400 से 500 रुपए के अंदर अमेज़न से परचेस कर सकते हो। सेल के अंदर प्राइस और ज़्यादा घट जाता है। ये विद mic के साथ आते हैं और गेमिंग को और म्यूजिक को आप बड़ी आसानी से इनके अंदर प्ले कर पाओगे। इसके अंदर आपको काफी कमाल का बेस देखने को मिल जाता है, mic भी आपको देखने को मिल जाता है।
3.5 mm ऑडियो जैक के साथ आप इसका यूज कर सकते हैं। और इसकी अगर वारंटी की बात करें तो एक साल की वारंटी इसके अंदर देखने को मिल जाती है। ये भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, काफ़ी सारे लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। गाइस आप इनसे ज़्यादा हाई एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, ये एक बजट ईयरफोन है। JBL C50 HI काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट होते हैं। अगर आप इनको परचेज करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको परचेस करने का लिंक मिल जाएगा। गाइस इस लिस्ट के अंदर जो पांचवें ईयरफोन आते हैं वो है MI Basic earphone. अगर इनके प्राइस की बात करें तो बाकी ईयरफोन से इनका प्राइस कम है, ये आपको चार सौ रुपये के अंदर देखने को मिल जाएंगे। विद mic के साथ आते हैं, काफ़ी कमाल का बेस देखने को मिल जाता है। बट आप इनके अंदर गेमिंग इतनी अच्छी नहीं कर पाओगे, बट म्यूजिक के लिए काफ़ी ठीक रहते हैं। आप इनसे आंसर कॉल कर सकते हो क्योंकि इसके अंदर काफ़ी कमाल का बटन दिया गया है। MI Basic earphone का यूज भी आप 3.5 mm ऑडियो जैक के साथ कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको वारंटी देखने को मिल जाती है, ईयरबड्स देखने को मिल जाएंगे और भी काफ़ी सारे फीचर्स इसके अंदर देखने को आपको मिल जाएंगे। परचेज करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर ही मिल जाएगा। तो गाइस ये थे वो पांच ईयरफोन जिनको आप अंडर पाँच सौ रुपीज़ परचेज कर सकते हो। तो म्यूजिक के लिए और आपकी कॉल के लिए काफ़ी ज़्यादा ठीक रहने वाले हैं, गेमिंग के लिए भी ठीक रहने वाले हैं, बट आप इनसे गेमिंग के अंदर ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। सो गाइस कमेंट करके आप कुछ भी पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thanks for watching.